रेलवे में नौकरी दिलवाने के नाम पर लोगों से रकम लेकर धोखाधड़ी कर फरार होने वाले आरोपी विद्याभूषण प्रसाद को कलकत्ता और दुर्ग पुलिस की टीम ने घेराबंदी कर पकड़ लिया, जिसके बाद पुलिस टीम आरोपी को लेकर कलकत्ता रवाना हुई। रेलवे में नौकरी लगाने के नाम पर कुछ लोगों से रकम लेकर धोखाधड़ी करने वाले फरार आरोपी को कोलकाता के बागदाह थाने की पुलिस एवं मोहन नगर पुलिस की संयुक्त टीम ने दुर्ग में घेराबंदी कर पकड़ लिया। इसके बाद पुलिस टीम आरोपी विद्याभूषण प्रसाद को लेकर कोलकाता रवाना हो गई। बता दें, कोलकाता के बागदाह थाना क्षेत्र में आरोपी विद्याभूषण प्रसाद निवासी जमशेदपुर झारखंड ने कुछ लोगों को रेलवे में अच्छी नौकरी दिलाने का झांसा देकर लगभग लगभग इकचालीस लाख रुपए की धोखाधड़ी की थी। इस पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत अपराध दर्ज किया था। इसके बाद आरोपी कोलकाता से फरार होकर दुर्ग में छिप रहा था, जिसकी पुलिस को जानकारी मिलने पर कोलकाता से टीम मोहन नगर थाना पहुंची और कोलकाता की टीम के साथ मोहन नगर थाना प्रभारी आकांक्षा पांडे ने संयुक्त कार्रवाई कर फरार आरोपी को धर दबोचा। ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.